Hello friends, welcome to all in Study Career and in this video lecture today we are going to discuss about four female spirits and four mythological characters. These characters played very vital and significant role in literature. जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे चार उन मिथोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बारे में जो Literature में बहुत ही अच्छा रोल निभाते हैं, जो किसी पोएम में, किसी पीस ऑफ राइटिंग में जो बहुत अच्छा जो कैरेक्टर निभाते हैं। ठीक है, तो वो हमारे पास है चार कैरेक्टर और उनमें से सबसे पहले हम बात करेंगे निम्फ की। तो दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ पे पिक्चर में दिखाया है, जो निम्फ होती है, जो हमारे पास निम्फ स्पिरिट होती है, ये एक बहुत सुंदरी स्पिरिट होती है। ठीक है, बहुत ब्यूटीफुल लेडी होती है और जो कहाँ पे रहती है, पानी में रहती है। उसके पास सुपर नेचुरल पावर होती है, कुछ शक्ति होती है। ठीक है, और उसके जो साथ में कुछ परियां होती है जिसे पिक्चर में दिखाया है। तो जो ये स्पिरिट है ये वाटर में रहती है और सी में रहती है, समुद्र में रहती है और रिवर में रहती है। ठीक है, आगे हम इसके बारे में थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। और दूसरी है वो है सिल्फ। तो जो सिल्फ है ना, सिल्फ हवा में रहती है। ठीक है, it is a spirit of air. तो और इस तरह की कुछ हमारे पास स्पिरिट होती है ये, जो जिसे सिल्फ बोलते हैं। और जो थर्ड प्रकार की हमारे पास है वो क्या है, वो नॉम है। और जो नॉम है ये क्या होती है, ये कहाँ पे रहती है, ये अर्थ में रहती है। It is the spirit of earth. ये हमारे पास लास्ट फोर्थ स्पिरिट है जिसे सेलेमेंडर बोलते हैं। ठीक है, और it is the spirit of fire, आग की इसको परी बोलते हैं, जैसे इसमें आग लगी है। So it is the spirit of fire. अब हम बात करते हैं इन स्पिरिट्स के बारे में। मैंने पिक्चर में यहाँ पे इकट्ठा लिया है उन्हें। तो जो सबसे पहली है वो क्या है, निम्फ है, दूसरी सिल्फ है, और जो हमारे पास फायर की स्पिरिट होती है उसे क्या बोलते हैं, सेलेमेंडर बोलते हैं, और जो लास्ट की है उसे नॉम बोलते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन इस तरह आ सकता है कि आ, हमें मैचिंग करने के लिए हो कि जो निम्फ है किससे रिलेटेड है, तो जो ये वाटर से है, और सिल्फ किससे रिलेटेड है, ये एयर से रिलेटेड है, और सेलेमेंडर किससे रिलेटेड है, ये फायर से है, और नॉम ये अर्थ से है, ये धरती से है। तो, तो आइए अब डिटेल में बात करते हैं इन सभी स्पिरिट्स के बारे में। मैंने अभी बात की थी कि मैचिंग के लिए क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे मैचिंग के लिए कर दिया। यहाँ पे जैसे मैंने निम्फ किया है, यहाँ पे निम्फ किससे रिलेटेड करती है, वाटर से। It is the spirit of water, पानी की परी होती है। जो सिल्फ है it is the spirit of air, हवा की परी होती है। नॉम स्पिरिट ऑफ अर्थ, धरती की। जो सेलेमेंडर है ये स्पिरिट ऑफ फायर। जो ये दोस्तों जो सेलेमेंडर होती है ये छिपकली लिजार्ड के आकार की होती है, ठीक है, जैसे लिजार्ड का साइज होता है उस तरह की कुछ होती है। तो अब थोड़ा डिस्कस करते हैं डिटेल में इसके बारे में। तो हमारे पास सबसे पहली कौन सी है? हमारे पास सबसे पहले निम्फ है। तो इसके बारे में हम बात करते हैं। निम्फ यहाँ पे थोड़ा हाईलाइट हो गया है, ये मिट गया है। यहाँ पे निम्फ है। Nymph is a spirit in the form of young woman that lives in water, river and sea. हमने बात की थी पहले, कहाँ पे रहती है? वाटर में रहती है, रिवर में रहती है और समुद्र में रहती है। In Greek mythology it is a supernatural being associated with many other female deities. मैंने आपको पिक्चर में दिखाया था जो निम्फ थी उसके साथ कुछ और भी परियां होती साथ में, ठीक है, उनके साथ वो रहती है। उनके साथ कोई मेल, ऐसे जो मेल गॉड होता है वो नहीं होता है, सिर्फ फीमेल होती है। तो जो मैंने पिक्चर में दिखाया था उनके जो बगल में काफ़ी परियां खड़ी है उसके साथ रह रही है, तो इस तरह की कुछ फीचर होती है निम्फ की। तो अब हम बात करते हैं सिल्फ की। Also called Sylphide is a mythological air spirit. हवा की परी होती है, ये स्पिरिट होती है। The term originated in the sixteen century work of Paracelsus, ठीक है, पैरासेल्सस एक नाम है जिन्होंने टर्म को कॉइन किया है। P A R A C E L S U S, Paracelsus, who describe sylph as invisible being of air. जो ये पहला बंदा था उसने क्या बोला था कि जो एयर है इसको हम नहीं देख सकते हैं और ये हवा में रहती है। अब बात करते हैं नॉम के बारे में। The spirit first introduced by Paracelsus in the sixteen century, later adopted by more recent authors including those of modern fantasy literature. ठीक है, जो कल्पना वाला जो literature होता है उससे रिलेटेड होती है। A small humanoid that lives underground, ठीक है, ये लाइन ध्यान रखना आप इसके बारे में। A small humanoid that lives underground, small था छोटा, ह्यूमन की तरह जो अंडरग्राउंड रहता है, मतलब धरती का जो एक क्रिएचर होता है। Mainly a spirit of earth. और जो लास्ट टाइप की हमारे पास स्पिरिट है दोस्तों वो है सेलेमेंडर।
The spirit of fire, the legendary salamander is often depicted as typical salamander in shape of lizard. मैंने आपको बताया था पहले जो सैलेमेंडर है वो किसकी शेप में होती है, लिजार्ड की शेप में होती है। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह भी हो सकता है कि इनमें से कौन सी स्पिरिट जो लिजार्ड के शेप में होती है, तो दोस्तों वो होती है सैलेमेंडर। तो इस वीडियो में था फिलहाल इतना ही, और मिलते हैं हम एक और वीडियो के साथ। तब तक बाय एंड टेक केयर।